दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी YouTube पर शॉर्ट्स अपलोड नहीं हो रहा है, या तो फिर आपको अपलोडिंग दिखाता रहता है, या फिर आपको इस टाइप से वेटिंग फॉर वाईफाई दिखा रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे ताकि यूट्यूब पर आपका शॉर्ट्स अपलोड होने लगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप यहाँ पर जो है अपने यूट्यूब ऐप पर चले जाइए। ओके, तो हम यहाँ पे यूट्यूब पर चले जाते हैं। यूट्यूब पर जाने के बाद आपको सिंपली ऊपर क्लिक करना है अपनी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखता है जनरल का, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा अपलोड्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपके में ये लगा है ओनली when on wifi का ऑप्शन, तो आपको क्या करना है, सिंपली अगर आपके में ये लगा होगा तो जब आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्टेड होगा तभी आपके में शॉर्ट्स अपलोड होंगी, ठीक है। आपको ऑन एनी नेटवर्क पे क्लिक कर देना है और इसको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आप देखिए आपके में शॉर्ट्स अपलोड होने लगी कि नहीं। अगर फिर भी नहीं हो रही है शॉर्ट्स अपलोड तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर होम कर लेना है। होम करने के बाद आप अपने फ़ोन में सिंपली एक बार एरोप्लेन मोड लगा लीजिए या फिर फ्लाइट मोड आप कह लीजिए और इसको हटा दीजिए। ओके, और उसके बाद देखिए आपका शॉर्ट्स अपलोड हो रहा है कि नहीं। अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आप चले जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद आपको ऐप्स पर क्लिक करना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आप मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर YouTube ढूंढ लेना है कहाँ पर है, तो आप स्क्रॉल करके ढूंढ लीजिए या फिर आप ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं यूट्यूब, ये रहा यूट्यूब, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे मोबाइल डाटा का ऑप्शन आपको दिखेगा, आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये सेलेक्टेड होता है, हो सकता है गलती से आपसे यहाँ पे ये अनसेलेक्ट हो गया हो, तो आप इसको क्लिक करके सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर आप ओके कर दीजिए। और इसके बाद आप यहाँ पे जो है क्लियर डाटा पर क्लिक करके एक बार क्लियर कैशे कर दीजिए और अपने यूट्यूब को फोर्स स्टॉप कर दीजिए एक बार। और अब आप जाकर के देखिए आपका जो है YouTube पर शॉर्ट्स अपलोड होने लगेगा। अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो आप क्या करिए, आप एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पर आप सेटिंग्स में जाइए और SIM cards and mobile networks में जाइए और यहाँ पे आपको एक डाटा सिम का ऑप्शन दिखेगा। आप देख लीजिए, ऐसा तो नहीं आपका सिम वन में रिचार्ज हो और यहाँ पे आपने सिम टू सेलेक्ट कर रखा हो तो आपके पे वैसे ही शॉर्ट्स अपलोड नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वही सिम सेलेक्ट करना है जिसमें आपके रिचार्ज है और उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।